सभी किसान साथियों को नमस्कार। मैं अखिलेश कुमार, युवा किसान यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं आज Dhanuka कंपनी का एक नवीनतम Fungicide की संपूर्ण जानकारी लेकर आया हूँ, जो कि फंगस के साथ बैक्टीरिया को भी कंट्रोल करता है। इसके नाम की बात की जाए तो इसका नाम zanet plus नाम से मार्केट में देखने को मिलती है और यह जापानी टेक्नोलॉजी और Dhanuka कंपनी ने यह बनाकर तैयार किया है, जो कि फंगस और बैक्टीरिया को बड़ी आसानी से कंट्रोल कर लेता है। इसमें दो टेक्निकल पाए जाते हैं, एक Fungicide एक bactericide, और यह बैक्टीरिया और फंगस को काफ़ी तेज़ी से कंट्रोल करने के साथ ही पौधे को प्रिवेंटिव और क्रिएटिव सुरक्षा देता है, जो कि पौधे की काफ़ी तेज़ी से विकास करने में भी मदद करता है। इसके रासायनिक या टेक्निकल नाम की बात की जाए तो इसमें इसमें दो टेक्निकल पाए जाते हैं। पहले टेक्निकल की बात की जाए तो Thiophanate methyl अड़तीस परसेंट प्लस Kasugamycin दो दशमलव इक्कीस परसेंट एस सी फॉर्म में देखने को मिलता है। एस सी का मतलब होता है सस्पेंशन कंसल्टेशन रूम में देखने को मिलता है, जो कि लिक्विड गाढ़े फॉर्म में देखने को मिलता है। zanet plus की मोड ऑफ एक्शन की बात की जाए तो इसमें दो टेक्निकल होने के साथ ही इसे दो प्रकार से काम करता है, जिसमें कि Thiophanate methyl की बात की जाए तो यह बेंजिलिन ग्रुप का ब्रॉड स्पेक्ट्रम सिस्टमेटिक Fungicide है। ब्रॉड स्पेक्ट्रम की बात की जाए तो यह फंगस के अन्य समूह पर बड़ी आसानी से कंट्रोल कर लेता है और सिस्टमेटिक की बात की जाए तो यह किंछाव के दौरान पूरे पौधे पर अवशोषित हो जाता है, जिससे कि छुपे हुए फंगस को भी तेज़ी से ख़त्म करने में सक्षम होता है। इसे प्रिवेंटिव और क्रिएटिव दोनों प्रकार से इस्तेमाल कर सकते हैं। प्रिवेंटिव की बात की जाए तो यह रोग लगने से पहले और रोग लगने के बाद दोनों प्रकार से इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। Kasugamycin की मोड ऑफ एक्शन की बात की जाए तो इसमें सिस्टमेटिक एक्शन पाया जाता है, जो कि पौधे पर पूरी तरीके से फैल जाता है, जिससे कि बैक्टीरिया को काफ़ी तेज़ी से ख़त्म कर देता है। और यह बैक्टीरिया और फंगस को किस प्रकार से कंट्रोल करता है, यह बैक्टीरिया और फंगस की कार्बन चेन को ब्रेक कर देता है और इसे फोटोसिंथेसिस क्रिया को भी ख़त्म कर देता है, जिससे कि फंगस और बैक्टीरिया में ऊर्जा न बनने के कारण उनकी धीरे-धीरे मृत्यु हो जाती है। zanet plus की रेन फास्टनेस एक्टिविटी की बात की जाए तो इसकी रेन फास्टनेस एक्टिविटी 30 मिनट की है। 30 मिनट के बाद अगर बारिश होती है तो इसके प्रभाव पर कोई अंतर देखने को नहीं मिलता है। यह 30 मिनट के अंदर में ही 100% रिजल्ट दिखाने में सक्षम हो जाती है। zanet plus की रेसिडुअल एक्टिविटी की बात की जाए तो इसकी रेसिडुअल एक्टिविटी लगभग 11 दिनों की है। किंछाव के 10 से 11 दिनों तक यह बड़ी आसानी से फंगस और बैक्टीरिया को कंट्रोल करती है और कंट्रोल करने के साथ ही पौधे पर एक सुरक्षा कवच बनाकर रखती है, जिससे कि 10 से 12 दिनों तक फंगस और बैक्टीरिया का असर देखने को नहीं मिलता है।
zanet plus किन किन फंगस को कंट्रोल करता है? यह downy mildew, powdery mildew, cercospora, apple scab, scab, fruit spot, anthracnose, water rust को भी रोकता है, जो कि फूल फल में सड़ने गलने की स्टेज को यह बड़ी आसानी से रोकता है। यह फंगस जनित बीमारियाँ और बैक्टीरिया जनित बीमारियाँ दोनों प्रकार की बीमारियों को यह बड़ी आसानी से रोकता है। चित्र में दिखाई गई जितनी भी फंगस हैं उन सभी को यह बड़ी आसानी से रोकता है। zanet plus का प्रयोग कब करना चाहिए? zanet plus का प्रयोग फसल में किसी भी अवस्था पर इसका प्रयोग बड़ी आसानी से कर सकते हैं। इसका कॉम्बिनेशन बनाते समय किसान भाइयों को ध्यान रखना चाहिए कि सबसे पहले फिजिकल टेस्ट करके देख लेना चाहिए। जिस दवा को इसके साथ मिलाना चाहते हैं उसको सबसे पहले एक थोड़ी मात्रा में मिलाकर देख लेना चाहिए। अगर मिश्रण दूध की तरह फट जाए तो उसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। अगर मिश्रण नहीं फटता है तो इसका इस्तेमाल बड़ी आसानी से कर सकते हैं। zanet plus का प्रयोग किन किन फसलों और क्रॉपों में कर सकते हैं? इसका प्रयोग मिर्च, टमाटर, बैंगन, आलू, लहसुन, प्याज सभी प्रकार की फसलें और सभी सब्जी प्रकार की फसलों में इसका प्रयोग बड़ी आसानी से कर सकते
zanet plus का प्रयोग फसल में किस अवस्था पर करना चाहिए? zanet plus का प्रयोग फसल में किसी भी अवस्था पर कर सकते हैं। इसका प्रयोग अगर फूल आते समय करते हैं तो यह फूल झड़ने की बीमारी काफ़ी कम देखने को मिलती है और इसका प्रयोग अगर फल आते समय करते हैं तो यह फल में फंगस जनित बीमारियों को कम लगने देता है और फल को स्वस्थ और चमकीला बनाता है।
zanet plus का प्रति एकड़ डोज की बात की जाए तो इसे 400 ml प्रति एकड़ के हिसाब से इस्तेमाल करना चाहिए। इसे 150 से 200 लीटर पानी के साथ घोलकर छिड़काव करना चाहिए। zanet plus का प्रयोग प्रिवेंटिव और क्रिएटिव में सबसे अधिक कौन कब फ़ायदा दिलाता है? इसका प्रयोग अगर रोग लगने से पहले इसका प्रयोग करते हैं तो आपको यह सबसे अधिक फ़ायदा दिलाने में सक्षम होता है। इसका अगर रोग लगने के बाद इसका प्रयोग करते हैं तो यह लगभग आपको 80 परसेंट ही फंगस को कंट्रोल कर पाता है और इसको रोग लगने से पहले इसका इस्तेमाल करते हैं तो यह लगभग 90 से पचानवे परसेंट तक रोग को लगने नहीं देता है और पौधे को एक सुरक्षा कवच प्रदान करता है, जिससे कि फंगस का आक्रमण आपको कम देखने को मिलता है। किसान भाइयों को जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन ऑल सेलेक्ट कर लें, जिससे मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंचे।